आपको एक ऐसा powerful most customizable theme show करने वाला हूँ, देने वाला हूँ, जो कि देख के आप कहोगे यार वाह क्या बात है, क्योंकि इतना ज़्यादा customization आपने अभी तक शायद ही देखा होगा किसी और थीम के अंदर, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने को बहुत कुछ चीज़ें जो देखने को मिल जाती है। और काफ़ी टाइम पहले मैंने एक रोम का रिव्यू किया था जिसमें मैंने ये थीम आपको शो किया था और आपने काफ़ी ज़्यादा कमेंट किया था भाई ये वीडियो लेके आओ थीम का, क्योंकि थीम काफ़ी ज़्यादा पावरफुल और यूनिक है। तो आज के इस वीडियो में यही आपको मैं देने वाला हूं, जो कि आपके ग्लोबल डिवाइस पे इजीली काम करेगा। बस जरूरत है आपको पूरा लास्ट तक वॉच करने की। वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना, ताकि ऐसी अपडेट आपको रेगुलर है जो मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले देखो, जैसे मैं यहाँ पे लाइट अप करता हूँ, आपको क्लॉक एनिमेशन देखने को मिलता है, एक ऊपर से आता है, एक नीचे से आता है। यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें लिखी हुई मिलती है चाइना में, साथ साथ ऊपर आपको म्यूजिक प्लेयर देखने को मिलता है, जिस पे टैप करने के बाद आपका म्यूजिक प्लेयर आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे आपको वेदर का टेम्परेचर वगैरह मिलेगा। ट्रिपल डॉट पे टैप करने के बाद कई सारे ऑप्शन आते हैं चाइना में, लेकिन हाँ इन सभी ऑप्शन में कुछ ना कुछ चीज़ें देखने को मिलती है डिफरेंट सी। जैसे कि आप इसका यूज करते हो तो यहाँ पे रेड डॉट आ जाता है, जिस पर टैप करके आप इस क्लॉक के फॉर्मेट को है जो कुछ इस तरीके से आप ऊपर और नीचे कर सकते हो, लेकिन फिलहाल हमें यहाँ पे म्यूजिक को हटाना पड़ेगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देख सकते हो यहाँ पे ऊपर नीचे जा रहा है इस तरीके से, ठीक है। तो ये स्लाइड करने के काम में आता है। उसके बाद हम दूसरे टैब की बात करें तो यहाँ पे आप इसे लाइट अप कर सकते हो या फिर डार्क में आप चेंज कर सकते हो, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। अनदर इस पर टैप करते हैं तो अलग अलग यहाँ पे करीब करीब ट्वेंटी ट्वेंटी वन प्लस आपको क्लॉक के फॉर्मेट देखने को मिल जाते हैं, जो कि भाई डेली भी आप एक यूज करोगे ना तो एक मंथ तो आपका आराम से निकाल देगा ये। देखो कितना अच्छा और कितना ब्यूटीफुल एनिमेशन देखने को मिला क्लॉक के अंदर, जो कि रियली में काफ़ी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अमेजिंग सा बना देता है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो यहाँ पे अभी तक मैंने फिफ्टीन ही दिखाए हैं, यहाँ और भी है यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। तो जैसे आप इनका यूज करते हो उसका यहाँ पे बॉटम पे टैप करते हो तो ये डबल क्लॉक ओपन हो जाता है, जिसके अंदर आप एनिमेशन भी सेट कर सकते हो। और यहाँ पे वॉलपेपर है, इसलिए क्लॉक का इफेक्ट आपको नजर नहीं आ रहा होगा, तो मैं एक बार वॉलपेपर चेंज कर देता हूँ। वॉलपेपर चेंज कर सकते हो आप सिंपली नीचे वाले सेटिंग पे टैप करो। मैं एक बार फिर से आपको दिखाता हूँ। ट्रिपल डॉट पे आपको यहाँ पे आना है, इसके ऊपर टैप करना है, यहाँ पे आपको स्लाइड करके ब्राउज करना है कि कहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलता है मी you I gallery, जो कि आप देख पा रहे हो। इस पे टैप करो, आप अपना है जो गैलरी सेलेक्ट कर लो। अब जो भी आप वॉलपेपर यहाँ पे रख रखे हो जो कि आप यूज करना चाहते हो, सिंपल आप उसे सिलेक्ट कर लो। जैसे आप सिलेक्ट कर लोगे, अपने लॉक स्क्रीन पे आओगे, आपको नया वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आते हैं और जो भी चेंजिंग आप देखना चाहते हो इस तरीके से टैप करते जाओ, आपको चेंज देखने को मिलेगा। देखो सेटिंग का यूआई ही बदल रहा है यहाँ पे। अगर मैं इस तरीके से टैप करता हूँ तो यहाँ पे भी अलग अलग स्टाइल में आपको क्लॉक फॉर्मेट्स देखने को मिलते हैं, जो कि है ना काफ़ी ज़्यादा शानदार ब्यूटीफुल, यानी कह सकते हो कि क्लॉक का तो भाई यहाँ पे खजाना सा आपको देखने को मिल जाता है। तो जो भी क्लॉक आपको पसंद आए वो आप यहाँ पे यूज करो, सेट करो और मज़े लो। तो यहाँ पे मैं आपको सारे क्लॉक शो कर दिया हूँ जो कि आपको पसंद आने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे टैप करते हो डबल तो एक अलग सा क्लॉक फॉर्मेट आपका ओपन हो जाता है, और यहाँ पे फिर से डबल टैप करोगे तो इस तरीके से सेटिंग आपके सामने आ जाएगा।
और इस प्लस के साइन पर टाइप करोगे तो क्लॉक के अंदर जो भी फॉर्मेट है वो अलग अलग स्टाइल में आपको देखने को मिलेगा। और फिर से बीच में टाइप करोगे तो इसके अंदर फिर से आपको बदलाव देखने को मिलेगा, जो भी आपने क्लॉक को सेट कर रखा है उसमें आपको चेंज दिखाई देगा। यहाँ पे टाइप करें तो आप देखो इसके अंदर भी बदलाव दिखाई दे रहा है, यानी हर एक क्लॉक को अपने हिसाब से थोड़ा बहुत कस्टमाइज आप कर सकते हो। देखो है ना ब्यूटीफुल सा। तो इस तरीके से चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। भाई बोलते बोलते दिखाते दिखाते यहाँ से सुबह से शाम हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो स्टाइल्स वगैरह ना वो अब इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होने वाला, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो अपने आंखों के सामने। तो इस तरीके से आप चीज़ें यहाँ पे बदल सकते हो, जो कि यार मुझे रियली में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कूल लगा है। और ये थोड़े लाइव वॉलपेपर जैसा दिखाई देते हैं, जो कि स्क्रीन सेवर के रूप में आप कह सकते हो ये है, ये काम करते हैं। तो भाई सिर्फ और सिर्फ लॉक स्क्रीन पे नेक्स्ट लेवल के फीचर्स आपको अनलॉक मिलते हैं। अगर जैसे आप इसे अनलॉक करते हो तो अनलॉक करने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है नॉर्मल सा आइकन पैक और वॉलपेपर, जो कि इसका सिस्टम डिफ़ॉल्ट है। बट यहाँ पे आप देखो कि शॉर्टकट मिलते हैं जिससे आप फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हो। यहाँ पे टैप करते आप अपने कैमरे को ओपन कर सकते हो, यानी जो शॉर्टकट्स है वो आपके यहाँ पे काम करते हैं आसानी से, अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत नहीं आती। बाकी कंट्रोल सेंटर के अंदर आते हैं तो ज़्यादा चेंज नहीं है, हल्का फुल्का ही आपको चेंज देखने को मिल जाता है, जो कि चलो ठीक है। सेटिंग पे आते हैं तो सेटिंग में भी आपको ज़्यादा नज़र नहीं आता और देख सकते हो कि यहाँ पे मैं ग्लोबल ओएस यूज कर रहा हूँ, तो आपको जरूरत नहीं है मोड वगैरह यूज करने की, ये सभी पे काम करेगा। आपका मोडेड रोम है तो भी काम करेगा, आपका ऑफिशियल स्टॉक रोम है तो भी ये काम करेगा। लेकिन वहीं पे बात आती है कि भाई इसे यूज कैसे करना है, जो थीम मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। तो चलिए पूरा प्रोसेस को देखते हैं, समझते हैं। और आपको वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक जरूर कर देना, ताकि ऐसे वीडियो जो मैं आपके लिए लेके आता रहूँ। यहाँ पे मैंने फ़ोन को सिस्टम डिफ़ॉल्ट कर लिया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अगर मैं आपको थीम के अंदर लेके जाऊँ तो आपको दिखाई देगा सिर्फ और सिर्फ सिस्टम डिफ़ॉल्ट वाले ही थीम। उस थीम को मैंने टोटली यहाँ पे रिमूव कर दिया है। अब रही बात यूज कैसे करना है, तो एक जिप फाइल मैं आपको दे दूंगा अपने telegram पे, जहाँ से आपको उसे डाउनलोड कर लेना है, जो कि इस तरीके से रहेगा नंबर के फोल्डर में। इसे आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है कुछ इस तरीके से। जैसे आप एक्सट्रैक्ट करोगे इसके अंदर दो फाइलें नजर आएगी। इसे कुछ नहीं करना, बस सिंपली आपको फोल्डर को इस तरीके से लॉन्ग प्रेस करना है, मूव पे क्लिक करना है या फिर कॉपी पे। उस तरीके से आपको आना है इंटरनल स्टोरेज पे, उसके बाद मी you I folder पे, बैकअप पे, ऑल बैकअप पे, और यहाँ पे आपको मूव कर देना है या फिर कॉपी कर देना है, जो भी आप करना चाहो। उसके बाद सिंपल होम स्क्रीन के ऊपर आना है, सेटिंग पे जाना है, अबाउट फोन पे आना है, यहाँ पे आपको बैकअप एंड रीस्टोर मिलेगा, मोबाइल डिवाइस पे जाना है, रीस्टोर के ऊपर आ जाना है। यहाँ पे आपको दिखाई दे देगा जो भी अपने फाइल को मूव करा है। उसके बाद सिंपली सिलेक्ट करो, यहाँ पे आपको दिखाई देगा थीम, जिसका साइज यहाँ पे 132 MB देखने को मिल रहा है। सिंपल रीस्टोर पे क्लिक कर दो, कुछ ही सेकंड के अंदर ये रीस्टोर हो जाएगा 100%। जैसे ये कंप्लीट होता है फिनिश कर दो, आप होम पे आ जाओ, एक बार जो रिसेंट को क्लीन कर दो, थीम स्टोर को ओपन करो अपना, जो कि ये रहा। उसके बाद माई अकाउंट थीम, और आपको ये देखने को मिलेगा। और देख सकते हो इसके ऊपर आपको एक क्लॉक भी देखने को मिलता है एओडी का, यानी आपका डिवाइस सपोर्ट करता है तो क्लॉक फॉर्मेट आपको देखने को मिलेगा। बाकी ये सारे सेटिंग्स तो मैंने आपको यहाँ पे दिखाई हैं जो कि है। और हाँ, एक चीज़ और है जो कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा, तो जैसे हम इसे कंप्लीट अप्लाई कर देते हैं, उसके बाद आते हैं अपने लॉक स्क्रीन के ऊपर, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इधर से स्लाइड करने के बाद कुछ इस तरीके से शॉर्टकट, जो कि इधर से भी आपका जो स्लाइड करने के बाद ओपन होता है।
और अगर आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पे डालते हो ना तो एक चार्जिंग का अलग सा एनिमेशन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि अभी आया था और चला गया। हाँ देख सकते हो यहाँ पे आ गया। तो काफ़ी ब्यूटीफुल यहाँ पे एनिमेशन वगैरह भी आपको देखने को मिलता है चार्जिंग से रिलेटेड। यानी भाई इतने ज़्यादा फीचर्स यहाँ पे दिए गए ना कि आप इसे डेली का एक एक भी यूज करोगे ना तो एक दो महीना तो आराम से ये निकाल देने वाला है। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के इंटरेस्टिंग थीम के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहेगा, या लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना, ताकि मैं ऐसे वीडियो लेके आता रहूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.